हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? jaimaataro में आपका स्वागत है। jaimaataro आपका अपना टैरो। फ्रेंड्स, jaimaataro की जनरल और collective reading का टॉपिक क्या है आज मैं आपको बताती हूँ। शंकर मेरा प्यारा, शंकर मेरा प्यारा, माई नी माई मूरत लिया दे, शिव शंकर की मूरत लिया दे, जिसमें निकले गंगा धारा। शंकर मेरा प्यारा, शंकर मेरा प्यारा। जी हाँ, सावन मंथ का सोमवार है और सोमवार यानी कि सावन मंथ जो होता है वाटर एनर्जी कहते हैं। अगर कोई किसी को सच्चे दिल से प्यार करता है, चाहे वो कहीं भी हो, पुराना हो, बिछड़ा हुआ हो, कभी किसी ने किसी के साथ दिल से दिल लगाया होता है और मजबूरी में कभी अलग हो जाता है, तो ये मंथ ऐसा है कि उसको एक बार या दो बार ज़रूर मिस करता है। ये महीना ऐसा होता है, इसलिए इसको सावन मंथ और इसके प्यार के मामले में पूजा अर्चना करी जाती है। तो आज की जो रीडिंग है shivshakti के संदेश, देखते हैं सावन महीने में वो आप लोगों के लिए क्या संदेश लेके आए हैं। आप लोगों में से कुछ ऐसे होंगे जो सेपरेशन फेस में होंगे, कुछ ऐसे होंगे कि मनमुटाव चल रहा होगा, कुछ ऐसे होंगे कि जिनकी चीज़ें रुकी होंगी, किसी के पर्सन नहीं मान रहे, किसी की फैमिली नहीं मान रही। तो आज देखते हैं आपके लिए shivshakti क्या संदेश लेके आए हैं कि सावन मंथ में आप लोगों का कितना उद्धार होगा। जाइए शंकर भगवान के मंदिर जाइए, वहाँ पूजा अर्चना कीजिए, हरी चूड़ियाँ पहनाइए सुहागनों को, अपने दिल की मुराद क्या मन की इच्छा आपकी जरूर पूरी होगी अगर सच्चे दिल से आप करेंगे प्रे। पहला कार्ड क्या लेके आए हैं? अरे shivshakti का जी का पहला संदेश, जय shivshakti the chariot का कार्ड। shivshakti जी का पहला संदेश ये है कि आपके जो पर्सन हैं अगर आपके लिए किसी वजह से नाराज है तो वो अपने आप में आप मजबूत होने की सोच रहे हैं और आपके लिए action लेने वाले हैं उन चीज़ों के लिए जिसका इंतज़ार करते हैं।
तो यहाँ shivshakti ये कहते हैं अगर वो मजबूत होने की सोच रहे हैं, पहले हो सकता है कि उन्होंने कोई एक्शन ना लिया हो, आपकी तरफ एक्शन लेने की सोच रहे हैं, तो आपको निराश नहीं होना है, आपको shivshakti की पूजा करनी है और भोले बाबा को बोलना है कि जैसे आपने अपने कार्य किया, आपने पार्वती का साथ, आप दोनों का साथ है, वैसे आपका भी, आप लोगों का भी साथ हो। shivshakti जी ये भी कहते हैं प्यार किया है तो सब्र भी करना सीखो, इसमें परेशानियां आनी है, क्योंकि ये चीज़ों का देवी देवताओं ने भी सामना किया है। आप लोग या हम लोग तो है ही इंसान। जय shivshakti। सेकंड कार्ड है हैंगमैन। कुछ लोगों के पर्सन ही हो या शी हो, ये लो एनर्जी में, यानी ये ढीले ढाले सोलो पर्सन है जो चीज़ें आगे ले जाने के लिए एफर्ट लगाना जिनके बस का नहीं है। इनको जैसे ही फर्स्ट कार्ड आया चैरियट का, वैसे ही सेकंड कार्ड आया हैंगमैन का, यानी कि अभी भी आप लोगों में से कुछ लोगों के पर्सन ऐसे हैं जो आपके साथ वादे तो कर लिए, कस्में तो खा ली, और जहां एफर्ट लगाने का टाइम आ जाता है वहां आपको कोई ना कोई एक्सक्यूज़ या भ-, भगवान का ही बहाना देके कि जो ईश्वर करेगा अच्छा है होगा, बैठ, बैठे हुए हैं। और आप इसी चक्कर में shivshakti सावन के महीने में पूजा करने जाते हो या प्रे करते हो या मैनिफेस्ट करते हो कि हे प्रभु, जहाँ इस बंदे ने एफर्ट लगानी है वहाँ इसी ने लगानी है, अपनी फैमिली को मनाना है या अपने दिल को मनाना है या अपने लिए कैरियर ढूंढना है, अच्छी जॉब ढूंढनी है ताकि हमारा रिश्ता स्टेबल हो। तो इसके अंदर में एक हिम्मत पैदा करें, एक ऐसी एनर्जी से निकल के चैरियट वाली एनर्जी में आएँ। तो मैं आपको बता दूं, ये shivshakti जी का संदेश है कि अगर इंसान धरती में आए हैं तो हर तरह के हैं, हर तरह के इंसान हैं, कोई फटाफट एक्शन लेता है, कोई देरा। तो जो स्लो एनर्जी के लोग होते हैं, ढीले ढाले होते हैं, उनके बस का अगर एफर्ट लगाना कम होता है तो ये दिल के थोड़े साफ होते हैं। आप गॉड के आगे प्रे कीजिए, आपके काम ज़रूर बनेंगे। सिर्फ आपने ये सावन का महीना है, पूजा करनी है, शिव, शिवलिंग को प्रसन्न करना है, शिव पार्वती को प्रसन्न करना है और आपने अपनी रिजल्ट डालना है। क्योंकि उन्होंने कहा है कि shivshakti जी ने कहा है कि पर्सन कैसा भी हो, जब आपकी मैनिफेस्ट करते हो तो ऑटोमेटिकली सामने वाला अपना जो माइंड बदल लेता है, उसका माइंड जो होता है आपकी तरफ चलने लगता है। बस ये है कि आपके प्यार में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। देखते हैं थर्ड कार्ड कैसा है।
हाँ देखिए, सावन का महीना था, the star का कार्ड आया है, यानी कि सावन का महीना। shivshakti जी कहते हैं आपकी लाइफ में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको बैलेंस बनाना ज़रूरी है। आप सुनहरे अवसर तो देखते हैं और आपके लिए एक सुनहरा अवसर है। आपका पार्टनर और आपका रिश्ता अगर गिटपिट में चल रहा है, अगर बीच में दरार है, तो आपकी चीज़ों को बैलेंस की ज़रूरत है। जहाँ चीज़ें बैलेंस हो जाएगी आपको आपका मन चाहा रिश्ता, मन चाहा प्यार मिल जाएगा। लेकिन आपको चीज़ें बैलेंस करने की ज़रूरत है। अदरवाइज जब वो आपकी लाइफ में वापस आ जाते हैं, आपकी भी जोड़ी shivshakti जैसी हो जाती है, तो उसके बाद भी चीज़ें बैलेंस रखने की ज़रूरत होती है। गाइस, आपको पता है चीज़ें बैलेंस होगी तभी काम होगा। जहाँ सती और शिव जी जी की आपने प्रथा सुनी होगी कि कैसे सती हुई थी। जहाँ चीज़ें बैलेंस नहीं होती वहाँ खराब काम होते ही हैं। आप अपने आप को भी बैलेंस रखें, अपने रिश्ते को भी बैलेंस करें। हीलिंग की भी आपको ज़रूरत है, आप अपने आप को मेडिटेशन करके हील कर सकते हैं। Three of cups, Shiv Shakti ji, जय shivshakti. shivshakti जी कहते हैं आप किसी सेलिब्रेशन का इंतज़ार कर रहे हो, लगता है कोविड की वजह से आप रुके हुए थे, है ना। आपको सेलिब्रेशन मिलने वाला है, मनचाही चीज़ें मिलने वाली है। चाहे वो आप वर का इंतज़ार कर रहे हो, चाहे वधू का, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ आने वाली हैं। ये जो थ्री ऑफ कप्स है, ये वाटर एनर्जी का साइन है। तो आपने अच्छी तरह से पूजा करनी है सावन मंथ, ताकि आपकी चीज़ें सही हो। अगर आप एंगेजमेंट का इंतज़ार कर रहे हैं तो आपका एंगेजमेंट, नहीं तो मैरिज का इंतज़ार कर रहे हो तो मैरिज, भले ही दो तीन महीने, तीन महीने लग सकते हैं। The lover का कार्ड आया है, shivshakti, जय shivshakti. आप लोगों में से कुछ लोगों का सोलमेट कनेक्शन है, ट्विन फ्लेम कनेक्शन है। आप दिल से लेके एक दिल से, अभी मैंने आपको क्या कहा कि कोई किसी से कभी लव करता है, प्यार करता है, लेकिन मजबूरियों में बिछड़ जाता है, तो ये मंथ ऐसा होता है कि उसको उसकी याद जरूर आती है। इसलिए सावन के महीने में लोग मंदिर जाके पूजा अर्चना करते हैं, ये महीना ही ऐसा होता है। तो ये मैं बताती हूँ आप लोगों में से जो लोगों का सोलमेट कनेक्शन है, अगर कहीं आपसे दूर है किसी वजह से या रिश्ते में तनाव है, तो वो भी आपको बहुत मिस करते हैं। आप लोग दूर रह के भी कभी दूर नहीं हो सकते।
ईश्वर ने दोनों को आपके लिए एक दूसरे के लिए बनाया है। दिल से दिल को कोई याद करता है तो वो भी बहुत बड़ी बात होती है, ना कि पास रह के मन मुटाव हो। एंजल की ब्लेसिंग है अगर आप अपने रिश्ते के लिए हंड्रेड परसेंट प्योर हार्ट से हो, सामने वाला भी प्योर प्योर हार्टेड है, तो आपके रिश्ते में एंजल की ब्लेसिंग है, गॉड की कृपा है। आप दोनों एक दूसरे के पास आपको करने हैं, लगाने हैं पूजा अर्चना, एफर्ट, और आप दोनों हो जाएंगे एक। सोलमेट कनेक्शन बहुत बड़ा कनेक्शन होता है। जय shivshakti। आप जिस पर्सन का इंतज़ार करते हो उसका ध्यान आपकी तरफ है। बोला है आपका पर्सन, वैसे हर चीज़ में ठीक है, लेकिन दुनियादारी के मामले में जहाँ आता है वहाँ बोला है, इतनी चालाकियाँ नहीं है। इसलिए इस पर्सन, ये पर्सन का ध्यान सिर्फ आपकी तरफ है। ये आपकी ज़िंदगी में चाहे दूर है चाहे पास है, मिस आपको ही करता है। तो आपने क्या करना है, आपने इसको कभी भी नहीं छोड़ना और अपनी ज़िंदगी में इसके साथ साथ ही रहना है, क्योंकि ऐसे पर्सन अगर गलतियां भी करें तो दिल के अच्छे होते हैं, ज़्यादा सीरियस नहीं होना चाहिए। जय shivshakti। लगता है कुछ लोग ऐसे हैं जो इस टाइम इस एनर्जी में हैं। क्वीन ऑफ कप्स बनाता है कि आप बहुत उदास हो, आप अपने पर्सन को बहुत याद करते हो, मिस करते हो। तो shivshakti जी क्या कहते हैं आपके लिए? वो कहते हैं जब कोई दूर होता है उसको याद करना अच्छी बात है, लेकिन इस एनर्जी में ज़्यादा रहोगे तो आपके पर्सन आपके पास रास्ते ब्लॉक होते हैं, आने में उनकी दिक्कतें होती हैं। कहते हैं कोई खुशी हो या गम, किसी को ज़्यादा याद करो तो रास्ते ब्लॉक होते हैं। आप ऐसी एनर्जी में याद मत कीजिए, अच्छी एनर्जी से उनको याद कीजिए अगर आप लाइफ में उनको अपने साथ पाना चाहते हैं। कर्म के लिए इंसान दुनिया में आया है, ना कि एक रिश्ते को लेके अपने सारे कर्म भुलाने के लिए। आप लाइफ में इस एनर्जी में रहोगे तो आप रोज़ के डेली मर्रा के जो कर्म है, पूजा अर्चना, बड़ों की सेवा, आपका काम, आपका बिजनेस, उसमें कैसे ध्यान दोगे? जब उनमें ध्यान दोगे, आपके कर्म अच्छे होंगे तो ईश्वर आपको इस एनर्जी से जरूर निकालेगा। जय shivshakti। देखिए कितना प्यारा कार्ड है। जय shivshakti। जिस पर्सन का इंतज़ार है वो आपकी तरफ बढ़ने वाला है। उसने कमान कस ली है, वो आपकी तरफ आएगा। उसने सोच लिया है वो कि आपके साथ ही लाइफ गुजारनी है। बहुत पॉजिटिव एनर्जी का ये कार्ड है। अगर आप लोगों को ये रास्ते थोड़े से रुके हुए हैं तो सावन में पूजा अर्चना कीजिए, ये कार्ड पूरी अपना रंग दिखाएगा, यानी कि आपके पर्सन आपकी लाइफ में जरूर लौट के आएंगे।
आप बहुत हिम्मत वाले हो। shivshakti जी का कहना है कि आप बहुत हिम्मत वाले हो, लेकिन आपका एक ये जो रिश्ता है उसकी वजह से आप कमज़ोर पड़ चुके हो। जहाँ इस रिश्ते की बात आती है आप हथियार डाल देते हो। तो उनका कहना यही है कि लाइफ में बहुत कुछ ऐसा होता है जो हम नहीं चाहते, लेकिन हमें हिम्मत नहीं छोड़नी चाहिए, क्योंकि हिम्मत हमारी अपनी है। जहाँ हम इसे छोड़ देते हैं तो हमारे पास जितने मर्जी सुख हों, जितनी मर्जी खुशियाँ हों, वो नज़र नहीं आती। अगर आपको कोई परेशान करता है, रिश्ते में इंटरफेयर करता है, तो डट के मुकाबला करो। आपने एक ऐसी हिम्मत करके एक ऐसे लव को संभाला हुआ है, ऐसे प्यार को संभाला हुआ है जिसको कोई नहीं संभाल सकता है। ऐसे इंसान के साथ आप डील कर रहे हो, लेकिन वो इंसान को एंड तक साथ तभी आपका कि आपको हिम्मत लगानी पड़ेगी, आपको एफर्ट लगाने पड़ेंगे। शेर हो, इस गीदड़ों से डरने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि जब तक वो आते आप डरते रहोगे, वो आके आपको अपना रंग दिखाते रहेंगे। जय shivshakti. देखिए, अंत भला तो सब भला। ये कार्ड मैरिड और अनमैरिड दोनों के लिए है। अगर आप किसी न्यू नए मेहमान का इंतज़ार कर रहे हो तो वो भी आपको मिलेगा। पर मैं आपको बता दूं तो हो सकता है आपके पर्सन गुस्से वाले हों, गुस्से की वजह से चीज़ें कभी-कभी ख़राब हो जाती हो। ये कार्ड ये बताता है, shivshakti जी कहते हैं कि आपका जो रिश्ता है आगे चमकने वाला है, सोने पे सुहागा होने वाला है, आपको मन में खुशियाँ आने वाली है, ज़िंदगी में खुशियाँ आने वाली है, आप चीज़ें आगे लेके जाओगे। ये कार्ड ये बताता है कि अब आने वाला टाइम आपके लाइफ में पॉजिटिव ही पॉजिटिविटी लाएगा। लेकिन आपको क्या करना है, उनके गुस्से से ज़्यादा सीरियस नहीं होना, ये देखना है कि गुस्सा एक साइड करके कि सामने वाले बंदे में अगर कोई नेगेटिविटी, कुछ कमियां हैं तो खूबियां क्या हैं, क्योंकि कमियों को हर कोई पकड़ लेता है लेकिन खूबियों को कोई नहीं देखता, उस वजह से भी रिश्ता खराब होता है। तो आपने खूबियां, अगर आप प्यार किया है तो खूबियां लेके आगे चलना है। जब दो इंसान मिलते हैं तो उसकी कमियां और खूबियां सब अपनानी पड़ती है, और वक्त के साथ एक दूसरे की अटैचमेंट ऐसी होती है, धीरे धीरे वो कमियां अपने आप ठीक हो जाती हैं। तो ये थे shivshakti जी के संदेश। अब मैं एक अपनी तरफ से निकालती हूँ, क्योंकि बड़े दिन हो गए आपके साथ गपशप मारे, देखती हूँ वो कैसा है। जी हाँ गाइज, आपके लिए आया है जस्टिस का कार्ड। जस्टिस का कार्ड यानी कि आप लोग सच्चे मन से पूजा कर रहे हो, shivshakti की आराधना कर रहे हो या मैनिफेस्ट कर रहे हो, अपने आपने ये कार्ड उन लोगों के लिए आया जिन्होंने अपने रिश्ते में hundred and two hundred one percent दिया है, लेकिन उस उनको सामने वाले की तरफ से जीरो मिला है, समझ गए ना? तो आपको न्याय मिलने वाला है। आप अगर मैनिफेस्ट कर रहे हो तो आपको न्याय मिलने वाला है अपने उस रिश्ते के लिए जिस रिश्ते को आप बेहद प्यार करते हो और जिसकी वजह से आप क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी में रहते हो। तो आपको क्या करना है, आपको खुश होना चाहिए कि आपको न्याय मिलेगा। और ये मैं आपको कह रही हूँ कि आपका न्याय जरूर मिलेगा, आपके रिश्ते के साथ न्याय होगा। जस्टिस का कार्ड यही बताता है। तो करिए सेलिब्रेशन, इंजॉय कीजिए, टेंपल में जाइए, shivshakti की आराधना कीजिए, उनसे मांगिए अपना प्यार, अपनी पूजा अर्चना से उनसे मांगिए हिम्मत भी, खाली प्यार नहीं हिम्मत भी मांगिए। उन्होंने भी बहुत कष्ट सहे हैं, जब उन्होंने भी प्यार किया है तो कष्ट सहना तभी ये प्यार है। अगर इसमें सारे सुख और खुशियाँ मिल जाए तो इसकी वैल्यू भी कम हो जाती है। तो इसलिए इन चीज़ों के साथ अगर खुशियाँ हैं तो गम जुड़े हुए हैं। आराधना कीजिए, शंकर भगवान को खुश कीजिए, पार्वती पंचामृत चढ़ा के आइए, शिवलिंग के ऊपर पार्वती के नाम की हरी चूड़ियाँ सुहागनों को पहनाइए और सच्चे दिल से मैनिफेस्ट कीजिए। वो कभी भी करेंगे तो कभी कहते हैं ब्लैक मैजिक हुआ है, कुछ लोगों का आता है कि मेरे पर्सन के ऊपर जितना मर्जी ब्लैक मैजिक करा हुआ है, ईश्वर के आगे सब कुछ फेल है। भगवान भगवान है, शैतान शैतान है। तो ये थे आज के shivshakti के संदेश। सोमवार का दिन था। अगर आपको ये संदेश पसंद आए हों तो कीजिए मेरे वीडियो को शेयर और लाइक, और साथ में मेरे को दीजिए कमेंट। मैं जानना चाहती हूँ कि इतने दिनों बाद मैं वीडियो डाली, आपको कैसा लगा। मिलती हूँ नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye, God bless you और जय माता दी। शंकर मेरा प्यारा।